हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक बार फिर से volume profile के ऊपर बात करने जा रहे हैं। इससे पहले भी मैंने volume profile के ऊपर वीडियो बनाया था और लास्ट वीडियो मैंने आपको क्या बोला था, ये जो आपको नीचे में नॉर्मल वॉल्यूम दिख रहा है और ये जो volume profile है, दोनों में क्या अंतर है, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, उसके बारे में बात किया था और volume profile के बेसिक्स के ऊपर बात किया था। तो आज हम इस वीडियो में थोड़ा सा एडवांस जाने वाले हैं और volume profile के एडवांस यूजेज के ऊपर बात करने जा रहे हैं। और याद रखना है कि हम जो भी कुछ बात करते हैं अल्टीमेटली हमारा गोल क्या होता है कि वो हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में कैसे हेल्प करता है, क्या वो हमारे ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकता है या वो हमारे एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकता है, कैसे भी वो हमें ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में हेल्प करे, उसके ऊपर हमारा मेन मोटो रहता है। तो आज के वीडियो में भी हम वही मेन मोटो के साथ आगे बढ़ेंगे कि हमें ट्रेडिंग डिसीजंस में कैसे हेल्प करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे चलते हैं और जो चार्ट पे हम आ रहे हैं वो किसका चार्ट है, कोल इंडिया का चार्ट है यहाँ पे। और टाइम फ्रेम देख सकते हैं 15 मिनट का टाइम फ्रेम है ये इंट्राडे के लिए। तो यहाँ पे फ्लेक्सिबल टाइम फ्रेम है, आप 15 मिनट, 10 मिनट, 5 मिनट भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप स्विंग ट्रेडिंग के लिए जाते हो तो यहाँ पे आप लॉन्गर टाइम फ्रेम भी यूज़ कर सकते हो। टाइम फ्रेम का यहाँ पे कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, आप अपने हिसाब से टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हो। मेरी मानो तो आप 15 मिनट या फिर 5 मिनट के टाइम फ्रेम के साथ जा सकते हो। 15 मिनट का टाइम फ्रेम लोगे तो वो ज़्यादा सही रहेगा। तो अगर आपको कोई एक्यूरेट टाइम फ्रेम लेना है तो आप 15 मिनट ले सकते हो, जो यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ये नॉर्मल volume profile दिख रहा होगा, लेकिन ये आपका नॉर्मल volume profile नहीं है। यहाँ पे आपको एक शेप बनता हुआ दिख रहा होगा, शायद अभी आप रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएंगे, लेकिन मार्केट में यही चीज़ रहता है कि मार्केट में जो चीज़ आपको नहीं दिखता है, जो जनरल लोगों को नहीं दिखता, वो चीज़ आपको फाइंड करना है, तभी मार्केट आपको रिवॉर्ड देगा। मार्केट में कुछ आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं करोगे तब तक आपको रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। आप एग्जाम्पल के थ्रू स्कूल में याद कर सकते हो, स्कूल में टीचर आपको कब रिवॉर्ड देता है, जब आप कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करते हो तभी आपको कुछ रिवॉर्ड मिलता है। आप एवरेज स्टूडेंट हो या बिलो एवरेज हो तो आपको वहाँ पे कोई रिवॉर्ड नहीं मिलता, कोई अप्रिशिएशंस नहीं मिलता है। ये फैक्ट है, ज़िंदगी में भी ऐसा ही होता है और यहाँ पे भी ऐसा ही होता है। तो अगर आप यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फाइंड करोगे जनरल लोगों से हट के, तभी आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हो। तो यहाँ पे आपको फाइंड करना पड़ेगा एक शेप। कौन सा शेप है, चलिए फाइंड करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले volume profile के एज से हम लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और जहाँ पे थिक वॉल्यूम है, ये एरिया थिक वॉल्यूम है और ये एरिया थिन वॉल्यूम है।
ये इसके बारे में आपको डिटेल से समझ में आएगा जब आप हमारा पिछला वीडियो देख लेंगे। वापस से मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ पे क्लिक करके आप वो वीडियो जरूर देख लीजिए। उसके बाद ये चीज़ आपको और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या शेप बना है। ये शेप शायद आप अच्छे तरीके से फाइंड नहीं कर पाए हो, इसका मिरर इमेज बनाते हैं हम, यहीं पे इसका मिरर इमेज बनाते हैं। अब आपको ये क्या बन गया, पी शेप बन गया। जी बिल्कुल, ये आपका पी शेप प्रोफाइल बन गया, यानी आप इसको पी शेप VOLUME PROFILE भी बोल सकते हो। अब इसका क्या मतलब है, इसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेड करेंगे, ये कैसे हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस के बारे में आइडिया देगा, कैसे ये हमें बताएगा कहाँ पे एंट्री लेना, कहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है, जो चीज़ मैंने आपको बताया ये सब कुछ आपको ये बताएगा। कैसे बताएगा उसके ऊपर हम आएंगे, एक एक करके समझेंगे। उससे पहले इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको पी प्रोफाइल दिख रहा होगा, इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट देख लेते हैं। कुछ क्या, यहाँ पे दो ही पॉइंट है। ये कब फॉर्म होता है, जब मार्केट आपका अप ट्रेंड में रहता है तब फॉर्म होता है। अप ट्रेंड में क्यों फॉर्म होता है, क्योंकि एक रेंज बताता है, एक एरिया बनाता है जहां पे हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलता है, जहां पे हमें रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिलता है, यानी जहां पे जाता है तो आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए। इसलिए ये आपका अप ट्रेंड में एक लिमिटेशन बताता है कि अप ट्रेंड आपका कहां तक हो सकता है, कहां पे आपको अपना प्रॉफिट बुक करना चाहिए। उसके बाद जब डाउन ट्रेंड खत्म होने वाला रहता है और अप ट्रेंड स्टार्ट होने वाला रहता है, वो रेंज भी आपको ये बताता है पी प्रोफाइल। आपका दो जगह फॉर्म होता है, अप ट्रेंड में या नहीं तो जहां पे डाउन ट्रेंड आपका खत्म होने वाला रहता है वहां पे फॉर्म होता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है आगे भी। अब यहाँ पे देखिए इसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेड करेंगे। अब यहाँ पे हम वापस से क्या करते हैं, यहाँ पे हम पी शेप ड्रॉ करते हैं। देखिए ये आपका एग्जैक्ट पी शेप बन गया। नीचे में भी थोड़ा सा दिख रहा है तो इसको भी हम ड्रॉ कर देते हैं। ये है आपका वॉल्यूम क्लस्टर। इसका क्या इंपॉर्टेंस है उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे। ये आपका बनता है वॉल्यूम क्लस्टर। नाम चाहो तो याद कर सकते हो, नहीं तो नाम याद करने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको कोई एग्जाम क्लियर नहीं करना है। सो नाम पे ध्यान नहीं देना, कैरेक्टरिस्टिक्स पे आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे आप देखिए सबसे पहला जो सिंपल चीज़ है वो मैं आपको समझाता हूँ। इसका जो टॉप मोस्ट पॉइंट है, यानी ये पॉइंट है, ये क्या करेगा, ये आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम करेगा। यानी इस रेंज के पास अगर मार्केट आता है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको बताता है कि आपको अपना प्रॉफिट बुक करना है, यानी प्रॉफिट बुक करके मार्केट से निकल जाना। और देखिए ऐसा एक बार नहीं हुआ, यहाँ पे हुआ, इससे पहले आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, इस रेंज के पास आया, प्रॉफिट बुकिंग आया, मार्केट गिरा, वापस से इस रेंज के करीब आया, प्रॉफिट बुकिंग आया, मार्केट आपका गिरा है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस इसके करीब आया और यहाँ पे नीचे गिरा है। और ये जो डेट है ये आज का ही डेट है, यानी फिफ्थ मई का ही डेट है, जिस दिन हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो देख सकते हैं प्राइस आपका यहाँ से बार बार नीचे की तरफ जा रहा है। तो ये एक ज़बरदस्त रेसिस्टेंस लेवल बनता है, जहाँ पे क्या होते हैं, जहाँ पे आपके जो बायर है वो कमजोर हो जाते हैं, यानी ये रेंज दिखाता है बायर्स का वीकनेस, यानी जहां पे बायर्स कमजोर होते हैं और जहां पे सेलर्स का दबदबा है। मतलब इसके ऊपर क्या है, इसके ऊपर सेलर्स का एरिया है जहां पे बायर्स को वो एंट्री करने नहीं दे रहा, इसके करीब ही आता है तो बायर्स को वहां से वापस से भगा दिया जाता है। तो ये रेंज हमें वो बताता है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हमें मल्टीपल सपोर्ट लेवल देखने को मिलता है। सपोर्ट लेवल क्या है, उससे पहले हम एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा जो कि हमने volume profile के पिछले वीडियो में भी बात किया था। ये पॉइंट है जहाँ पे आपको सबसे हाईएस्ट VOLUME PROFILE दिखेगा। ये पॉइंट है आपका पीओसी। पीओसी का फुल फॉर्म क्या है, पॉइंट ऑफ कंट्रोल। अब इसको पॉइंट ऑफ कंट्रोल क्यों कहा गया, इसके पीछे भी लॉजिक है, वो आपको आगे समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे ये आपका पॉइंट ऑफ कंट्रोल बन गया। अब ये भी आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा क्योंकि प्राइस आपका इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो पहला सपोर्ट लेवल ये बनेगा। सबसे पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, थोड़ा सा गैदरिंग लग रहा है, पिछला वाला कॉन्सेप्ट उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो लाइन जो कि मैंने आपको बताया था पीओसी यानी पॉइंट ऑफ कंट्रोल, ये भी आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा। देख सकते हैं सपोर्ट के रूप में काम भी किया। अगर हम यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं तो फोर्थ ऑफ मे को यानी कल के डेट में जब भी प्राइस इसके करीब आया, यहाँ से प्राइस आपका वापस से ऊपर की तरफ लौटा है। देख सकते हैं आपका प्राइस वापस से ऊपर की तरफ लौटा है। तो यहाँ पे हमारा पहला सपोर्ट लेवल क्या बनेगा, ये जो हमारा लाइन है पीओसी यानी पॉइंट ऑफ कंट्रोल, वो हमारा यहाँ पे पहला सपोर्ट लेवल बनेगा। ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना। दूसरा सपोर्ट लेवल क्या होगा, ये जो हम यहाँ पे पी शेप ड्रॉ करते हैं जहां पे आपका थिक वॉल्यूम रहता है उसका लोएस्ट पॉइंट, यानी आप ये पॉइंट मान के चल सकते हैं। ये पॉइंट भी आपका क्या करेगा, दूसरा सपोर्ट के रूप में काम करेगा। नज़दीक नज़दीक में आपको दो सपोर्ट लेवल देखने को मिलेगा, ये दो आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा। पहला सपोर्ट लेवल आपका पीओसी लेवल के आसपास, दूसरा सपोर्ट लेवल जहां पे पी शेप है, जहां पे उसका एंडिंग हुआ है, यानी जहां पे जो थिक वॉल्यूम है, जहां पे थिक वॉल्यूम कम हुआ है, वो आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे एक और सपोर्ट बनेगा जहां पे मैंने आपको ये बताया था वॉल्यूम क्लस्टर, ये भी आपका सबसे स्ट्रांग सपोर्ट के रूप में काम करेगा। ये क्यों काम करेगा, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट आपको समझना। सिर्फ मैं आपको तरीका नहीं बता रहा हूँ बल्कि कॉन्सेप्ट भी बता रहा हूँ, वो कॉन्सेप्ट भी आपको समझना। और ये सब कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे तो इसके बेसिस पे ट्रेड सेटअप आप खुद से भी तैयार कर सकते हैं, या इसके बेसिस पे कैसे तैयार करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। देख सकते हैं ये हमारा वॉल्यूम क्लस्टर यहाँ पे बना है, जो कि अभी पहले यहाँ पे हुआ करता, थोड़ा बहुत चेंज हुआ है। तो अब जो ये जो लेवल है ये आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा, एक तगड़ा सपोर्ट लेवल बन जाएगा। पहले आपका ये जो वॉल्यूम क्लस्टर था ये यहाँ पे हुआ करता था एक दिन पहले, तो ये जो लेवल है ये यहाँ पे सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था और यहीं से प्राइस आपका वापस से ऊपर की तरफ लौट रहा था। अभी जो वॉल्यूम क्लस्टर है उसका लोएस्ट पॉइंट ये है, यानी अगर हम अभी कोल इंडिया में ट्रेड करते हैं, कोल इंडिया अभी आपको इस लेवल के आसपास मिल जाता है, तो यहाँ से रिवर्सल के चांसेस बहुत ज़्यादा है और इस लेवल करीब आता है। तो अगर आप ट्रेड लेना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉल ऑप्शन आप बाई कर सकते हो।
इस लेवल के आसपास का कॉल ऑप्शंस बाई कर सकते हो, या नहीं तो इस रेंज का भी कॉल ऑप्शंस आप बाई कर सकते हो, या नहीं तो फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो तो यहाँ पे आप बाइंग भी कर सकते हो। और इस लेवल के करीब आता है तो यहाँ पे आप क्या ट्रेड ले सकते हो, कॉल लॉन्ग पोजीशंस है तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो, नहीं तो आप चाहते हो तो वापस से आप यहाँ पे शॉर्ट पोजीशंस भी ले सकते हो, यानी आप सेल भी कर सकते हो। इस तरीके से आप हर एक लेवल के बेसिस पे पोजीशंस ले सकते हो। और कब बाई नहीं करना, इस लेवल करीब आता है तो यहाँ पे आपको बाई नहीं करना, उसका हिंट दे रहा है जब तक यहाँ पे आपको अच्छा खासा वॉल्यूम ना दिखे, यानी ये आपको ट्रैप होने से भी बचा रहा है, यानी आपको लॉस भी होने से बचा रहा है, यानी हाईएस्ट पॉइंट पे बाइंग होने से भी आपको बचा रहा है। यानी मल्टीपल तरीके से ये आपके ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर रहा है, प्रॉफिट बना के दे रहा है, आपको ट्रैप से बचा रहा है। अब इससे ज़्यादा क्या चाहिए। और ये आपका वॉल्यूम के बेसिस पे कोई यहाँ पे हम इंडिकेटर्स यूज नहीं कर रहे, वॉल्यूम सबसे बेहतरीन इंडिकेटर होता है, इसलिए यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं। और ये आपको बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है, नीचे के वॉल्यूम से ये आपको बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है, क्योंकि ये एग्जैक्ट लेवल बताता है जहाँ पे बायर्स और सेलर्स के बीच में फाइट चलता है, कहाँ पे बायर्स कमज़ोर हो रहे हैं और कहाँ पे सेलर्स कमज़ोर हो रहे हैं, इसलिए हम volume profile को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। तो ये आपका पहला शेप हो गया। अब यहाँ पे हम दूसरे शेप के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आए और अब हम एसर मोटर्स के चार्ट पे आए 15 मिनट वाले। वापस से यहाँ पे आपका क्या शेप बना है, जो हमने पी शेप बनाया था उसका अपोजिट, यानी वहां पे आपको वॉल्यूम कहाँ पे दिख रहा था, वहां पे आपको वॉल्यूम दिख रहा था ऊपर की तरफ, और यहाँ पे वॉल्यूम दिख रहा है नीचे साइड की तरफ। यानी अगर हम इसका मिरर इमेज बनाते हैं तो क्या बनेगा, इस तरह का मिरर इमेज बनेगा, यानी बी, ये आपका बी प्रोफाइल है या फिर बी शेप volume profile आप इसको बोल सकते हैं। अब इसका क्या इंपॉर्टेंस है, इसके रिगार्डिंग दो पॉइंट हम देख लेते हैं, उसके बाद हम चार्ट पे आएंगे और वापस से इसको डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे बी प्रोफाइल से रिलेटेड हम दो पॉइंट देख लेते हैं। ये कब फॉर्म होता है, जब मार्केट आपका डाउन ट्रेंड में होता है तब फॉर्म होता है, यानी पी का अपोजिट है तो अप ट्रेंड में, ये तो डाउन ट्रेंड में, और possible end of the up trend में ये आपका फॉर्म होता है, यानी जब अप ट्रेंड आपका खत्म होने वाला रहता है तब ये आपका प्रोफाइल बनता हुआ दिखेगा वॉल्यूम पे। तो चलिए वापस से चार्ट पे चलते हैं और उसको हम और डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया सब कुछ। यहाँ पे जो पीओसी बना है वो हमारा क्या बना है, ये हमारा क्या बना, पॉइंट ऑफ कंट्रोल बना है। और ये आपका क्या शेप है, ये आपका बी शेप है, इसको आप समझ सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट एक्सप्लेन करता हूँ। अब यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट ये है, ये आपका क्या करेगा, ये आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा, यानी काफ़ी स्ट्रांग सपोर्ट लेवल होगा। और देख सकते हैं यहाँ से प्राइस आया है, वो वापस से ऊपर लौटा है, और प्राइस वापस से इसके करीब आ रहा है, यहाँ से वापस से ऊपर लौटने के चांसेस हमें दिख रहे हैं। तो अगर आपको बाई साइड की तरफ जाना है वो भी इंट्राडे में, तो इसके करीब आप बाई साइड की तरफ जा सकते थे कल के दिन के लिए, या नहीं तो कल के दिन के लिए चाहे तो आप बीटीएसटी कॉल भी ले सकते थे। बीटीएसटी कॉल अगर कल आपने लिया होगा, कल लेना रिस्की था क्योंकि मार्केट में मार्केट मचा हुआ था, लेकिन देखिए कितना सटीक कल एंडिंग में ये दिया था आपको volume profile के लोअर एंड पे, जहाँ पे सपोर्ट लेवल था वहाँ पे बना था, उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया, वापस से आपका नीचे की तरफ आ रहा है। तो यहाँ पे आप वापस से एक बार और चाहो तो आप एंट्री ले सकते हो। इसके बाद प्राइस आपका वापस से ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा। उसके बाद ये आपका सपोर्ट बन गया, रेजिस्टेंस लेवल क्या बनेगा? सबसे पहला जो पॉइंट ऑफ कंट्रोल है, जो हमारा वहाँ पे सपोर्ट लेवल काम कर रहा था, वो यहाँ पे रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। और देखिए यहाँ पे अगर हम लाइन ड्रॉ करते हैं तो एक बार प्राइस यहाँ से वापस लौटा है, दूसरी बार आज के दिन के अकॉर्डिंग भी प्राइस यहाँ से आपका वापस लौटा है, यानी ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। तीसरा रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे काम करेगा? जहाँ पे वॉल्यूम क्लस्टर है, यहाँ पे आपका वॉल्यूम क्लस्टर है, तो ये आपका क्या बनेगा, ये भी आपका एक रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। ठीक है, तो तीन रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। पहला हमारा बनेगा ये, दूसरा at the end of the shape, ये भी हमारा एक रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। इसको भी आप एज ए रेजिस्टेंस जोन समझ सकते हैं। मैं क्लियर करके बता देता हूँ। सबसे पहला जो पीओसी पॉइंट है ये बनेगा, दूसरा आपका at the end of the shape, जो बी शेप बनता है वो यहीं से बनता है और बी शेप का खत्मा यहीं पे होता है, ये हो गया। उसके बाद नीचे जो वॉल्यूम क्लस्टर आपको बनता है, ये आपका वॉल्यूम क्लस्टर बना है, तो ये भी आपका एक रेजिस्टेंस जोन के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो इस तरीके से तीन सपोर्ट लेवल पी शेप में बनता है, तीन रेजिस्टेंस लेवल आपका बी शेप में बनता है और इसके बेसिस पे आप इजीली ट्रेड ले सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको वहाँ पे एक्सप्लेन किया था, सेम तरीके से आप यहाँ पे भी ट्रेड ले सकते हैं। चलिए अब हम अगले शेप के ऊपर आते हैं जो कि हमें volume profile पे देखने को मिलता है। यहाँ हम वापस से एक चार्ट पे आ गए और अब जो हम चार्ट पे आए वो H D F C limited के चार्ट पे आए हैं और यहाँ पे 15 मिनट का ही चार्ट है, इसका आप इस्तेमाल इंट्राडे में भी कर सकते हैं। बार बार मैं आपको यही चीज़ बता रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक अलग शेप का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा होगा। अब ये देख के बहुत कम लोग गेस कर पाएंगे कि यहाँ पे कौन शेप का फॉर्मेशन हो रहा है। पी और बी तो थोड़ा आसान था, उसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे भी एक ज़बरदस्त शेप का फॉर्मेशन हुआ है जो कि हमें जनरल बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। पी और बी आपको जनरल देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड मोस्टली देखने को नहीं मिलता है। मोस्टली जो देखने को मिलता है वो आपको रेंज बाउंड मार्केट मोस्टली आपको देखने को मिलता है और ये रेंज बाउंड मार्केट में आपका फॉर्म होता है। और ये जो शेप है मैं आपको ड्रॉ करके बताता हूँ, देखिए क्या शेप है। अब आप बहुत हद तक आइडेंटिफाई कर लिए होंगे, इसका मिरर इमेज बता देता हूँ। देखिए ये आपने स्कूल में एबीसीडी पढ़ा होगा, वही वाला डी है, ठीक है, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, बहुत सिंपल है। देखिए जो आपने बचपन में पढ़ा था वो यहाँ पे स्टॉक मार्केट में भी काम आ रहा है। तो इसका इस्तेमाल अब कैसे कर सकते हैं, अब देखिए ये क्या बताता है, ये हमें कंप्लीट बताता है कि ना ही यहाँ पे बायर्स का डोमिनेंस है, ना ही यहाँ पे सेलर्स का डोमिनेंस, यानी किसी का डोमिनेंस नहीं है, यानी दोनों के बीच में समझौता हो गया, कोई यहाँ पे एग्रेसिव नहीं है। जैसे अभी रशिया यूक्रेन के ऊपर एग्रेसिव है, वैसे यहाँ पे कोई एग्रेशन नहीं दिखा रहा, ना ही बायर्स एग्रेशन दिखा रहा, ना ही सेलर्स एग्रेशन दिखा रहा, दोनों के बीच में पूरा का पूरा समझौता हो रहा। मार्केट एक रेंज के बीच में आपको मूव करता हुआ दिखेगा। तो देख सकते हैं आज भी मार्केट आपका एक रेंज के बीच में मूव किया। कल के मूव को छोड़ दे क्योंकि कल आपका एक न्यूज़ बेस्ड मोमेंटम था, वो भी लास्ट के कुछ मिनटों में। वापस से देखिए जैसे वो न्यूज़ का इंपैक्ट खत्म हुआ, मार्केट आपका वापस से अपनी रेंज में आ गया, यानी यहाँ पे बायर्स ने बोला भाई मेरे साथ समझौता हुआ है, तुमने समझौता तोड़ा क्यों? बोला भाई हमने तोड़ा नहीं है, वापस से हम तुम्हारे ही पास आ रहे हैं। देखिए वापस से उस रेंज के बीच में आ गया। अब इसका क्या इंपॉर्टेंस है, यहाँ पे दो चीज़ है, एक तो इसका लोअर एंड है और एक इसका हायर एंड है। अब दोनों का क्या है, लोअर एंड आपको पता ही है क्या काम करेगा, ये आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट के रूप में काम करेगा। और देखिए कल ही था जबरदस्त मार्केट मचा था मार्केट में आरबीआई की तरफ से अनाउंसमेंट के बाद, उसके बाद लोअर एंड पे मार्केट आया, सपोर्ट लेवल के पास आया, बायर्स एक्टिव हुए, प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया। और यहाँ पे बाइंग करने के बारे में कोई नहीं सोचेंगे, लेकिन मार्केट में जो रिस्क लेगा, जिसको इनके बारे में नॉलेज होगा, वो यहाँ पे प्रॉफिट बनाए होंगे, पैसा बनाए होंगे। तो वही चीज़ आपको बोला जाता है कि मार्केट में आपको सारा कुछ सिचुएशन देखना, उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे रिस्क लेना है। और यहाँ पे बायर्स एक्टिव हुए, प्राइस आपको ऊपर गया, अच्छा खासा प्रॉफिट बना होगा, यानी मार्केट आपका 2200 से 2250 के करीब गया, यानी 50 पॉइंट का मूव दिखाया। फ्यूचर्स में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता था, यानी आप परसेंटेज के वाइज देखें तो लगभग आपका 2 से ढाई परसेंट का यहाँ पे आपको मूव देखने को मिला है। उसके बाद देखिए यहाँ पे भी आपका क्या बनता है, एक पीओसी बनता है, पॉइंट ऑफ कंट्रोल, जो कि मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था, ये है पॉइंट ऑफ कंट्रोल। यहाँ पे भी आपको क्या बनेगा, आपका रेसिस्टेंस बन जाएगा अगर प्राइस इसके नीचे है तो। अगर प्राइस इसके ऊपर रहता तो ये पॉइंट ऑफ कंट्रोल सेम आपका क्या बन जाता, सपोर्ट बन जाता, ठीक है। तो यहाँ पे पॉइंट ऑफ कंट्रोल अपना रोल चेंज करते रहता है। अगर प्राइस इसके ऊपर गया तो ये आपका सपोर्ट बन जाएगा, अगर प्राइस इसके नीचे है तो ये आपका रेजिस्टेंस बन जाएगा। और देखिए यहीं से आपका प्राइस वापस से नीचे की तरफ लौटा है। यानी अगर आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन होता और आप अगर H D F C limited को ट्रैक कर रहे होते तो क्या करते, यहाँ पे बाई करते, पहला रेजिस्टेंस लेवल हमारा यहाँ पे था, यहाँ पे क्या करते हैं प्रॉफिट बुक करते या ट्रेडिंग स्टॉप लॉस यहाँ पे लगा देते हैं, फिर हम प्रॉफिट कमा सकते थे। वापस से आपका प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, यानी वापस से अगर इस रेंज में आता है और यहाँ पे वॉल्यूम हमें इतना ही थिन दिखता है तो वापस से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम वापस से बाई कर सकते हैं, क्योंकि प्राइस आपको वापस से अपसाइड की तरफ जाता हुआ यहाँ पे दिख सकता है। तो इसके बेसिस पे आप इस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। एक और शेप है जिसके बारे में जनरली लोग बात नहीं करते, लेकिन वो शेप भी आपको सीखना जरूरी है, उसके बारे में भी यहाँ पे आपको बात करना चाहूँगा। अब यहाँ पे देखिए ये आपका शेप क्या है, आपने जो स्कूल में पढ़ा है A B C D, D से अब हम थोड़ा पहले आते हैं, सी की बात नहीं करें, यहाँ पे बी शेप बना है। देखिए क्या बन गया, मिरर इमेज बनाते हैं, बी शेप बन गया। अब इसका क्या इंपॉर्टेंस, इसके बेसिस पे कैसे ट्रेड करेंगे, इसको भी आपको समझना है, इसमें उतना कोई कॉम्प्लिकेशंस है नहीं। अब यहाँ पे क्या होता है, मार्केट आपका दो रेंज बनाता है। हमने डी में देखा था कि मार्केट एक अच्छा खासा लंबा चौड़ा रेंज बना है, लेकिन यहाँ पे दो रेंज बना है। सबसे पहला रेंज यहाँ से यहाँ तक ये एक रेंज हो गया। अगर ये रेंज ब्रेक हुआ उसके बाद मार्केट क्या फ्रेश रेंज बनाएगा, यहाँ से यहाँ तक ये एक रेंज बनाएगा। अब देखिए पहले मार्केट अपर रेंज में ट्रेड कर रहा था, इसके बीच में ट्रेड कर रहा था। उसके बाद जैसे ही इसको ब्रेक किया, किसी भी कारण से ब्रेक हुआ, मार्केट इस रेंज में फंसा। अब बोला भाई तुम मेरे कब्जे में आ गए हो, अब यहाँ से बाहर निकलने नहीं देंगे। अब देखिए इसी रेंज में तब से ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये सारा पॉइंट होता है जहाँ पे आपको क्या नहीं करना होता, जहाँ पे आपको ऑप्शंस में बाइंग करना नहीं होता है, क्योंकि ये काफ़ी शॉर्ट रेंज है। इस शॉर्ट रेंज के मूव में स्पॉट में तो थोड़ा बहुत मूव दे देगा, लेकिन ऑप्शंस में मूव नहीं देता है। यहाँ पे क्या होता है, कॉल ऑप्शंस बाई करोगे वो भी आपका काफ़ी फास्ट डिके करेगा, आप पुट ऑप्शंस बाई करोगे वो भी काफ़ी फास्ट डिके करेगा। यहाँ पे आप चाहो कॉल पुट दोनों एक साथ उठा दो, दोनों में आपको नुकसान होगा, दोनों का प्रीमियम आपका डिके करेगा, क्योंकि वहाँ पे टाइम वैल्यू होता है और ये ज़्यादा मोमेंटम नहीं दिखाता। तो जैसे ही मार्केट आपका बी शेप में आ जाए, एक रेंज में फंस जाए, डी में तो रेंज बढ़ा है तो वहाँ पे आपको ऑप्शंस में भी मिल जाएगा, अगर ऑप्शंस बाई करते हो तो वहाँ भी प्रॉफिट मिल जाएगा। लेकिन बी शेप में अगर छोटे से रेंज में फंसता है तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलने वाला। ऐसे स्टॉक से आपको दूर रहना है स्पेशली, क्योंकि इसमें ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे ट्रेड लेना तो आप फ्यूचर्स में ले सकते हो, यहाँ पे आता है तो सेल करो, यहाँ पे आता है तो बाई करो। छोटा सा रेंज है, रेंज के साथ आप खेलते रहो, ऑप्शंस में मत जाओ फ्यूचर्स में, या नहीं तो डिलीवरी में आप रेंज के साथ आप खेलते रहो, ऊपर रेंज पे सेल करो, नीचे रेंज पे बाई करो। अगर सेल नहीं कर सकते तो नीचे रेंज का वेट करो, यहाँ पे आप बाई करते चले जाओ। यहाँ पे भी देख सकते हो लोअर रेंज पे आया बाई करो, यहाँ पे sell buy sell buy sell, इस तरीके से आप कर सकते हो। एक बार रेंज तोड़ेगा, जब रेंज तोड़ेगा तब नुकसान होगा, अदरवाइज आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलता रहेगा, छोटा छोटा प्रॉफिट आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो इस तरीके से आप डिफरेंट शेप के अकॉर्डिंग volume profile में ट्रेड कर सकते हैं। ये क्रूशियल इन्फॉर्मेशन है और ये सारा पेड इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको नहीं बताया जाता है। और volume profile अगर आप सोच रहे हैं कहाँ मिलता है, तो यहाँ पे हम Zerodha का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज़ करें। अगर आपको भी ये volume profile यूज़ करना और आपके ब्रोकर में नहीं मिल रहा है तो आप Zerodha में अपना Demat account ओपन कर सकते हैं। Zerodha में अगर आपको Demat account ओपन करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप Zerodha में Demat account ओपन कर सकते हैं और ये volume profile को आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।